दोस्तों आप मेंसे बहुत सारे लोगों ने Android सिस्टम के अंदर रूटिंग के बारे में सुना होगा कि आप रूट करके अपने फोन से बहुत सारी ऐसी चीज़े कर सकते हैं जो आप पहले नहीं कर पाते थे तो आज के इस वीडियो में जानेगे की रूट क्या है और क्या आपको रूट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए नमस्का दोस्तों मैं हूँ चंद्रेश आप देख रहे हैं डीक आचाहरे और आज बात करेंगे रूटिंग की दोस्तों रूटिंग बेसिकली आपके एंडुड सिस्टम के अंदर बहुत ही लो लेवल का कंट्रोल आपको अलाव करता है रूट बेसिकली वह डिरेक्टरी ह आपको मिल जाता है रूटिंग करने के बाद अब रूटिंग क्यों करते हैं क्योंकि एंडुड का नेचर है वो है कस्टमाइजबिलिटी आप अगर कोई भी दो एंडुड फोन अलग-अलग मैनेफैक्टर के देखेंगे जो सेम ऑपरेटिंग सिस्टम वर्जिन पर चल र अधुब परेटिंग के जा सकता है और हर एक एलिमेंट को यूनिक बनाय जा सकता है एक और जो आपको रूटिंग की जरिये मिल सकता है अब सबसे पहले समझ लेते है रूटिंग के नुकसान क्या है रूटिंग के नुकसान दोस्तों यह है कि सबसे पहला जब भी आप रूट कर लेते अपने फून को तो जितने भी popular manufacturers हैं वो warranty void हो जाती है वो warranty claim नहीं करने देंगे आपको जैसे Samsung LG वगर जो भी popular manufacturers है अगर आपक कर सकते हैं वो रूट चेक करने के बाद ही warranty claims को lodge करते हैं दूसरा कई सारे payment application होते हैं कई सारी मीडिया streaming application होते हैं जैसे Netflix वगर जो की रूट चेक करते हैं अगर आपका फोन रूटेड है तो आप कई सारे payment applications और जो मीडिया streaming applications है वो access नहीं कर पाएंगे तीसरा routing क्योंकि आपको बहुत ही low level access देता है Android में पूरे Android system को expose कर देता है पूरे Android system का modify कर सकते हैं तो इससे बहुत जादा बड़ी responsibility आपके हाथ में होती है कि कहीं कोई आप ऐसी file को modify ना कर दे जो system के लिए बहुत जादा critical है और फिर आपका phone अगली बार भूट ना हो पाए या फिर आपका phone बिल्कुल ही बंद हो जाए खराब हो जाए एक दम एक ब्रिक की तरह हो जाए कि आप सिर्फ उससे पेपर वेट वगर का काम ले सकते हैं सिर्फ वो एक ब्रिक बन के रह जाएगा बेसिकली एक टेक टर्म है जब आपका फून फ्लैश करते वेक्ट या रूट करते वेक्ट खराब हो जाता है तो उसे ब्रिक कहते हैं जब आपका फून नॉन अपरेटिव पंडिशन में होता है तो रूटिंग के समय अगर आप कोई भी कि बाग्रें जाएगा पूल तो आपका फून भी छो सकता हैम अब बात करते हैं अच्छी बातों की रूटिंग जातर ऐसे रूटिंग के बाद आसे कस्टमाज़ेशन की करते हैं लोग जो कि उनकी हों की ऐक स्कियों से बतर बनाता जैसा कि और रूट प्लूस अप्लिक हो जाता है तो लोग रूट अप्लिकेशन के जरी नाइट लाइट को बहुत पहले से यूज़ कर रहे थे जिसे बाद में Android में इंट्रोड्यूस किया गया ऐसे ही जो डूज मोड इंट्रोड्यूस होता Android में कि आपका फोन अगर स्टिल रखाए काफी देश से तो वह बैटरी से शुरू कर देता है तो ऐसे कई सारे रूट अप्लिकेशन से जिनसे आप यही सेम काम करवा सकते थे और वह बहुत पहले से अवेलेबल थे और बाद में Android में बेकिन कर दिए गए गूगल दौरा Android में गूगल उन्हें नेटिवली Android में इंट्रड्यूस कर देता है Android OS के अंदर ही डाल देता है ऐसे फीचर्स को दूसरा फाइदा अगर आप कस्टम रोम अगरे यूज करते हैं या कस्टम करनल यूज करते हैं तो आप अपने जो CPU की कोर क्लॉक्स अगरे होती है या कई सारे प आप मोडिफाई कर सकते हैं CPU की क्रॉक के स्पीड कम या जाधा कर सकते हैं जिससे कि आपकी बैटरी सेव होगी या फिर पर्फॉर्मेस बूस्ट होगा तो ऐसे बहुत सारे कस्टमाईशन आप में फोन के साथ कर सकते हैं तो बेसिकली रूटिंग काफी एडवंटेजिस है और एक और फाइदा जो रूट का होता है वो जनरली यह होता है कि रूट जो इंट्रोड्यूस किया जाता है किसी फोन में वो आपके Android सिस्टम के अंदर किसी कमी को किसी exploit को यूज़ करके एक बैक डॉर बनाया जाता है पीछे का दरवाजा बनाया जाता है जिससे आप एक Android सिस्टम की रूट लेवल पर मतलब एकदम नीचे लेवल पर Android सिस्टम की एकस्स कर सकते हैं अब रूट करने का फाइदा यह होता है कि जहातर रूट करने के बाद जहातर एक रूट मैनेजमेंट अप्लिकेशन भी इंस्टॉल हो जाता है साथ में कि जितनी बार कोई application root की पर्मिशन मांगता है तो वो रूट मैनेजमेंट अप्लिकेशन जो है वो उस चीज़ का लॉग रखेगा कि इस application में इतने बज़े इस काम के लिए रूट की पर्मिशन मांगी थी तो जो आपके सिस्टम में एक्स्ट्रोइट है जो आपके एंड्रोइड में कोई vulnerability ती जिसे खोज के एक root बनाया गया उसके लिए root method बनाया गया उसके लिए वो आप basically cover कर देते हैं protect कर देते हैं root manager application के जरिए जिसमें आपको बार-बार पिन या password डालके applications को access देना होगा इससे आपको यह भी पता चलता रहेगा कि कौन से application root access कर रहे हैं एक और फायदा जो rooting का होता है वह यह होता है कि आपके phone में जो pre-installed applications होते हैं जैसे प्रेजंट एक्सिरिइंस से साटसफाइड है अगर आप है प्रेजंट एंड्रोई इस्मार्फ़ों से स्पिरिइंस से अगर आप अच्छी बात है आपको रूट करने की कोई जरूरत नहीं है कोई जरूरत नहीं इतनी परशानी लेने HI gibt पर आप देखे कि आपके फोन के लिए क्या-क्या root applications available हैं, आप क्या-क्या चीज़े अपने फोन से कर सकते हैं और ज्यादा अगर आप अपने फोन को root कर लेते हैं और उसके बाद अगर आपको लगता है कि आपको phone root करना है तो बिल्कुल आसानी से आराम से XDA developers में जाईए अपने phone का model लागे, search करें root का method आपको मिल जागा आपके phone के लिए root का method, root करें XDA में ही सारे possible applications भी मिल जाएंगे कि आप root के बाद आपके phone से क्या-क्या चीज़े करवा सकते हैं और कैसे-कैसे उसे customize कर सकते हैं तो ये सारी चीज़े है root के बारे में आपकी मर्दिय है, root करें ना करें पर rooting के खुद के अपने कुछ फायदे है, खुद के अपने कुछ लुकसान है आपके use case पर डिपेंड करता है कि आप तो root करना चाहिए या नहीं करना चाहिए इस बारे में सबसे बढ़िया resource जो है इंटरेट पर अभी available है वो है XDA Developers Forum, आप कभी भी बहाँ पर जाके अपने फोन का model सेर्च करके आप root के बारे में और भी जादा चीज़े जान सकते हैं मैंने दो वीडियो के links भी description में डाल दिया है जो कि मुझे काफी पसंद है रूटिंग के बारे में पहला तो एजरी नॉक XDA Developers के एक member थे होनों ने एक्स्लें किया दूसरा technical guru जी ने एक्स्लें किया है तो प्लीज अगर आपको रूटिंग के बारे में और कुछ भी जानना है तो प्लीज उन वीडियो को भी देखे और Android Storage वाली वीडियो में मैंने बात की थी system partition की Android में कई सारे partition होते है system partition की बात की थी मैंने उसमे और root basically system partition पे ही control या access आपको grant करता है तो आप Android Storage वाली वीडियो भी देख सकते हैं आई बटन पर क्लिक करके और इस वीडियो में एतना ही मुझे बताई आपको वीडियो कैसी लगी नमस्कार दोस्तों आपका दिन शुब हो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद